बस ऐसी सीरीज चाहिए। After watching a shit show on Voot, this show made my day. So moving ahead, Kashiram Narayan Pariwar में वॉर चल रही है जमीन को लेकर। अब ये जमीन की लड़ाई कैसे Badke, Chhutka और Guddan की जिंदगी में तकलीफें खड़ी करता है और तहलका मचाता है, वो आपको Hotstar पर 6 एपिसोड देखकर पता चलेगा, जिसे कि आप फ्री में बिंज कर सकते हैं, only in India. I will specially start by saying this कि इस सीरीज का जो स्टोरी प्लॉट है वो हमारी जिंदगी का एक आम हिस्सा है जिसे हम अपनी डेली लाइफ में जीते हैं, लेकिन इतने बवालों के बावजूद भी ना हम कभी दुखी नहीं होते हैं और इन मोमेंट्स को हम हमेशा इंजॉय करते हैं। वैसा ही सिनेरियो इस सीरीज में भी है and that's the reason I am immensely in love with this series. PariWar को देखकर ना मुझे गुल्लक, कोटा फैक्ट्री और ये मेरी फैमिली की याद आ गई, जहां पर स्मॉल लाइफ लिविंग कैरेक्टर्स जो है वो मेन हीरो है। And I won't lie to you, इस शो को देखते वक्त ना आप शुरुआत से लेकर एंड तक आप टोटली इन्वेस्टेड होंगे और जो ग्रेजुअली आपका कनेक्शन बिल्ड होना स्टार्ट होगा पहले एपिसोड से, वो स्लोली स्लोली एंड तक जाते जाते वो इतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड हो जाएगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये समय कैसे निकल गया। इवन दो इस शो का जो सस्पेंस है वो भी बहुत ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ हमारे सामने आता है एंड में। The best part about Pariwar is that कि इसमें कोई भी स्केची कैरेक्टर्स नहीं है। बट हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि स्टोरी में आपको बहुत आसानी से लूप होल्स वगैरह मिल जाएंगे, लेकिन जो आपका फोकस है उन पे नहीं होगा। आप नोटिस ये कर रहे होंगे कि स्टोरी में चल क्या रहा है और ये जो बवाल वाला जो मुद्दा है वो कैसे सॉल्व होने वाला है और सारी चीजें कैसे एंड में जाके रिजॉल्व होंगी। और मैं सच कह रहा हूं, ये जो भसड़ फैली हुई है ना इसमें, वो अलग ही है। PariWar की स्टोरी ग्रैस्प होने के साथ काफी ज्यादा एंगेजिंग है, क्योंकि इधर जो कैरेक्टर्स है उनके ट्रेट्स काफी ज्यादा रियलिस्टिक हैं। सीरीज में आपको कोई भी एक ऐसा मौका नहीं मिलेगा जहां पर आप कहेंगे कि यार ये वाला जो सीन था वो काफी ज्यादा वेगली हमें दिखाया गया है, या जो उसका नेचर था वो भी। You know, after a very long time I am doing a unscripted version of my review. I was so invested in the story कि मैंने कहा जाने दो यार, मुझे इस बार पॉइंट्स वगैरह नहीं लिखना, मैं बस बोल दूंगा जो मेरे मन में आएगा, क्योंकि I just wanted to feel this story. Apart from this, if I talk about performances, once again Vijay Raaz nailed it. जैसी वो स्क्रीन पर आते थे सारा अट्रैक्शन अपनी ओर खींच लेते थे ना, जो हमारी आंखें होती थी वो बस उनके ऊपर होती थी कि ये बंदा कर क्या रहा है। Even though I love the performance of Ranvir Shorey and Yashpal Sharma, जो उनकी बॉन्डिंग है और जो उनके बीच में टकरार होती है वो लाजवाब थी यार। मतलब एक ही थाली के चट्टे बट्टे थे, लेकिन जब लड़ते थे बाप रे बाप, नाक में दम कर देते थे। And I will take a few seconds to appreciate Ranvir Shorey, क्योंकि जो उनका कैरेक्टर था उसकी एक अलग ही अंदाज थे, क्योंकि उसकी आईज काफ़ी ज़्यादा ब्लिंक होती थी and the guy made it look so natural कि मुझे लग ही नहीं रहा था कि ये जान के कर रहे हैं या उसका जो करेक्टर है वो करवा रहा है। मतलब वो इतने ज़्यादा रोल के अंदर घुसे हुए थे and every time you are going to see in his eyes he was like blinking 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 and it was like hell man. Even though I love the ladies of this show, क्योंकि उनके बीच में भी जो नोक झोंक थी और जो वो टकरार वाली जो ऐसे ना चलाकी वाली वे में जो बात करती है हमारे घर की लेडीज़ एंड मम्मी वगैरह भी, वैसे ही वो लोग बात कर रही थी कि किसी तरीके से ना उनके मन की बात बुलवाएं, और वही सारे ट्रेड्स हमें इस शो में भी देखने को मिले एंड जिस तरीके से उन्होंने खुद को पोर्ट्रे करा है। And I won't forget Munna and Guddan, क्योंकि उनकी भी केमिस्ट्री अलग ही लेवल की थी। मतलब वो थोड़ी बहुत प्रिडिक्टेबल थी लेकिन वो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। डायरेक्शन की बात करूँ तो you are going to see a smooth flow and story जो है वो इधर उधर जंप कर रही है, लेकिन जो कैरेक्टर्स का माइंडसेट है वो हमें बहुत ही अच्छे तरीके से डिपिक्ट किया गया है। हर एक कैरेक्टर का हमें time to time follow up मिल रहा होता है कि वो उसके माइंड में क्या चल रहा है, वो क्या सोच रहा है, उसकी अगली प्लानिंग क्या है और वो अगला टैक्टिक्स क्या यूज करने वाला है। I don't think कि इस शो का जो बजट है वो काफ़ी ज़्यादा मैसिव होगा, लेकिन जिस तरीके से इन्होंने सारी चीज़ों को जोड़ा है, जो प्रोडक्शन क्वालिटी है, एक्टर्स की परफॉर्मेंस है एंड जो स्टोरी है, that was all commendable. Even जो शो में बिट्स एंड पीसेस में कैरेक्टर्स भी हमें दिखाए गए हैं उनका भी एक मकसद है and they are portraying it very well. I fucking love the series and I assure you you will also love this. और हाँ, मैं कॉशन दे रहा हूँ कि सीरीज में थोड़ी बहुत अब्यूजिव लैंग्वेज भी है, लेकिन वो उतने ज़्यादा चीप लेवल पे नहीं है जितना कि हमें बाकी सीरीज में देखने को मिलता है। इट वॉज लाइक स्मूथ, थोड़ा सा सूदिंग है बाकी सीरीज़ के कंपैरिजन में, और उतनी गाली गलौज भी नहीं है। कुछ कुछ समय पे कुछ कुछ ऐसे मोमेंट्स है जहाँ पे नेचुरली गाली आ जाती है। And by noticing all that I am going to say Parivar is
बोले तो बोले तो झक्कास।
Thank you so much for watching this video till the end and don't forget to subscribe my channel.